हेलो एवरीवन, कैसे हो सब? तो बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल में Swati Vlogg Faridabad. तो कैसे हो आप सब ज़रूर बताना, कमेंट करके बताते नहीं हो। जो आप सभी इस वक्त वीडियो देख रहे हो वो है बारह तारीख का, बारह दिसंबर का। मैं रात को काफ़ी बारिश, शाम से ही बारिश हो रही थी। तो ये वीडियो है नौ दस बजे के बीच का। और इस दिन तो पूरी रात बारिश होती रही, रुक रुक के, और बहुत तेज़ बारिश हो रही थी और बिजली ऐसे कड़क रही थी जैसे पता नहीं क्या हो गया है, बहुत ज़्यादा बिजली कड़क रही थी। मेरी बहन की जो बेटी है माही, वो तो बोल रही थी कि शिवजी भगवान जी को क्या हो गया, इतना गुस्सा क्यों कर रहे हैं, वो मतलब इस इस तरीके की बात कर रही थी। उसका फ़ोन आया था मेरे पास तो बोल रही थी कि मौसी वहाँ पर हो रहा है कि नहीं, बिजली कड़क रही है कि नहीं, इस तरीके से पूछ रही थी। तो तो तब मैंने उसको बताया हाँ यहाँ भी बिजली बहुत ज़्यादा कड़क रही है, बारिश हो रही है। और बारिश ऐसे नहीं कि हल्की फुल्की हुई हो, बहुत भयानक वाली बारिश हुई थी, बहुत तेज़ बारिश हुई थी, उसी वजह से बहुत ज़्यादा ठंड बढ़ चुकी है। हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, कैसे हो सब? तो ये है वीडियो तेरह तारीख का सुबह का। रात को काफ़ी बारिश हुई है, उस वजह से आपको ये सब गीला गीला दिख रहा होगा। तो अभी तो बहुत खूबसूरत सा दृश्य है। अभी मैं दिखाती हूँ थोड़ा सा बाहर का भी नज़ारा, कितना खूबसूरत लग रहा है देखने में, आ, कितनी हरियाली लग रही है। इस वक्त सारे पेड़ पौधे पौधे जो है वो धुल चुके हैं, जो उनके ऊपर मिट्टी विट्टी बैठी होगी। और लग, देखने में तो ऐसा लग रहा है कि आज धूप बिल्कुल भी नहीं निकलेगी। तो अभी भी बादल बादल हो रहे हैं, तो मुझे नहीं लगता कि आज धूप निकलेगी इन बादलों को देखकर। और मौसम का तो कुछ कह नहीं सकते हैंगे कि कब कैसा हो जाए। और इस खूबसूरत से नज़ारे में ऐसा मन कर रहा है कि गरम-गरम चाय और पकोड़े मिल जाए तो बात ही अलग है। तो बस अभी तो मेरा मन कर रहा है यहीं बैठ जाऊं, इस नज़ारे को देखती रहूँ और गरम-गरम चाय पीती रहूँ। तो अभी चाय तो नहीं बना रही हूँ, लेकिन थोड़ी देर के बाद बनाऊँगी। और अभी सोच भी रही हूँ नाश्ते में मूली के पराठे और चाय बनाने का। तो पहले तो मैं आपको भी दिखाती हूँ कितना खूबसूरत नज़ारा लग रहा है।
तो अभी मैं बस इस कमरे की थोड़ी सी सफ़ाई करूँगी। काफ़ी टाइम से सोच रही थी, आजकल आजकल में होता जा रहा था। और जब हम ऐसे सोचते हैं ना कि थोड़ी देर के बाद करेंगे, चलो अभी रहने देते हैं, तो वो कब कल में बीत जाता है, परसों में, तरसों में बीत जाता है, कुछ पता ही नहीं चलता। ये मेरे कुछ प्रेस के कपड़े होकर आ गए थे, तो इनको अब मैं अलमारी में रख देती हूँ। बहुत दिन हो गए इनको भी बाहर पड़े पड़े, तो अब एक एक करके इनको मैं फोल्ड कर रही हूँ। वो जो मतलब कि जो प्रेस वाले हैं वो थोड़ी सी बड़ी बड़ी तय करके देते हैं, तो उनको मैं थोड़ा मोड़ के अच्छे से रख देती हूँ अलमारी में सारे के सारे। और मैं इस चुन्नी में लपेट के देती हूँ उनको कपड़े अपने प्रेस के लिए, और इसी में वो तय करके लगा के देते हैं हमें। तो इसको भी मैं तय करके अंदर रख दी है बेड के नीचे मैंने, और इसको बीच बीच में धोती रहती हूँ। हर हम हर रोज़ तो नहीं धोती हूँ, जब भी देती हूँ लगता है कि हाँ आज ये गंदी हो गई है, तो तब मैं इसको बीच में धोती रहती हूँ। और चटाई मैंने इसीलिए बिछा ली थी कि अभी सारे कपड़े मैं ये बेड से नीचे चटाई पे रख लेती हूँ, उसके बाद समेटूँगी एक एक करके आराम से बैठ के। तो खड़ी होके करती तो काफ़ी टाइम लग जाता और कमर में भी दर्द हो जाता, तो इसलिए मैंने मुझे लगा कि पहले बेड पे से नीचे उतार लेती हूँ। और इसी बीच सफाई वाली भी आ गई थी, तो मैंने उसको बोल दिया था कि इस कमरे को रहने दे और तू पहले किचन का काम समेट दे, बर्तन पड़े हैं वो साफ़ कर दे। तो बस अभी वो बर्तन साफ़ कर रही है, तो मुझे लगा जल्दी बस मैं इस कमरे को समेट देती हूँ कि तो अब जल्दी है तो जल्दी जल्दी हो भी जाएगा, लगी हूँ तो। कपड़े मैंने इसी बैग में रख रख रखे थे, तो कुछ हैंगे अभी जो मैंने अभी पहने नहीं है, तो वो भी मैंने निकाल लिए हैं। और अभी मैं चैन में मतलब इसकी बैग की चैन खोल खोल के देख रही थी, कभी इसमें कोई सॉक्स तो नहीं रख रखी, क्योंकि हम जो सॉक्स वॉक्स होते हैं तो होता है ना कि इसमें रख देते हैंगे। और अभी बस मैं जो एक्स्ट्रा कपड़े होंगे मेरे वो मैं इस बैग में रख दूँगी, और नहीं तो जितने भी कपड़े हैं ये सब मैं तय लगा के अलमारी में रख दूँगी। अब मैं कर लेती हूँ एक एक कपड़े की तय। कई लोग तय का मतलब नहीं समझेंगे तो इनको मैं फ़ोल्ड कर लेती हूँ। कपड़ों की तय लगाना मेरे हो सकता है कि बहुत लोग इस लैंग्वेज को ना समझ पाए, क्योंकि मैं हमेशा इसको तय लगाना ही बोल देती हूँ, कपड़ों की तय लगा रही हूँ, मैं कपड़ों को फ़ोल्ड कर रही हूँ।
और कुछ लोग शायद हो सकता है अभी कमेंट करके भी मुझे बोल दे कि आप ज़्यादातर हर वीडियो में ये रेड वाली स्वेटर पहनते हो तो ये मेरी फेवरेट स्वेटर है और मैं हमेशा इस तरीके की स्वेटर ही पसंद करती हूँ गोल गले की, जैसे कि जेंट्स लोग पहनते हैं उस तरीके की। जो कार्डिगन होते हैं वो मुझे पसंद नहीं आते हैं, जो सूट के साथ पहनते हैंगे वो मुझे अच्छे नहीं लगते। वो मेरे पास शायद एक या दो होंगे, वो भी मेरे यहाँ पर नहीं, मम्मी के घर पर है वो। अभी तक मैंने तो कोई शॉपिंग नहीं की है अपनी सर्दियों के कपड़ों में और शायद मैं करने वाली भी नहीं हूँ, क्योंकि ऐसा कहीं ख़ास जाने वाली तो हूँ नहीं और घर के कपड़े तो बहुत सारे हैं और सर्दियों के कपड़े मैं बहुत कम ही ख़रीदती हूँ। तो ये मेरे हस्बैंड ने अपनी कुछ शॉपिंग की थी कॉम से, तो उसी का ये पैकेट था एक, तो तीन चार स्वेटर उन्होंने ली थी अपने लिए। हाँ, और मैं बात कर रही थी अपने इस स्वेटर की, तो मेरा ये फेवरेट स्वेटर है, इसी को मैं ज़्यादातर पहनती हूँ अपने घर पर। और आप देखोगे भी अगली अगली वीडियो में, जो भी नेक्स्ट वीडियो आती रहेगी मेरी इसी स्वेटर में होगी ज़्यादातर। और सर्दियों के कपड़े मैं बहुत कम ही ख़रीदती हूँ। और ये जो मैंने रेड कलर की और भी बहुत सारे अभी आप देख रहे हो कपड़े सारे मेरे ही हैं ज़्यादातर। और मैं कपड़े सर्दियों के कम ख़रीदती हूँ, क्योंकि इतने मुझे लगता है ज़्यादा ज़रूरत नहीं लगती है सर्दियों के कपड़े ख़रीदने से। मुझे लगता है कि पैसा वेस्ट करने वाली बात होती है। हाँ, यूज़ हो कहीं आप जॉब कर रहे हो तो ठीक है उस हिसाब से, लेकिन मैं घर पे ही रहती हूँ और मैं ज़्यादा सर्दियों के कपड़े नहीं ख़रीदती हूँ। और जब तक हम जिस काम को नहीं करते हैं तो वो पड़ा ही रहता है, जब लग जाते हैं तो एक एक करके तो सब वो होता भी चला जाता है, और ना करो तो वो दिखता रहता है, टेंशन होती रहती है। और जब भी मैं काम करती हूँ तो इस तरीके से करती हूँ कि अभी सोच रही हूँ कि बस मुझे यही काम करना है, कुछ और नहीं है, तो आराम से शांति से बैठ के मैं यही काम कर रही हूँ। तो जब बहुत सारे काम होते हैं ना तो दिमाग में खिचड़ी सी पक जाती है कि हाँ ये भी काम करना है, वो भी काम करना है, कहाँ से शुरू करूँ कहाँ से नहीं। तो एक काम को पकड़ के बैठ जाओ बस, और उसको करने के बाद फिर दूसरे के बारे में सोचो। ये नहीं कि दिमाग जहाँ जो काम हम कर रहे हैं वहाँ पर हमारा दिमाग ना हो और दस जगह हमारा दिमाग इधर उधर घूमता रहे।
तो जितने भी कपड़े थे सबकी मैंने तह लगा दी है, फोल्ड कर दिए हैं, रख दिए हैं अपनी अपनी जगह पे अलमारियों में। तो कुछ और मैं स्पेस बना रही थी अपनी अलमारी में, तो मुझे लगा कि कुछ जो कपड़े हैं मैं नहीं पहनूंगी उनको मैं अभी रख देती हूँ फ़िलहाल बैग में, बेड के अंदर। तो इसी बैग में मैं भर दूँगी वो सारे कपड़े, क्योंकि अभी तो इनके यूज़ नहीं है। और ये है मेरी कुछ साड़ियाँ, मतलब मैंने कुछ साड़ी इस तरीके से निकाल के रख रखी थी कि मैं प्रैक्टिस करती रहूँ साड़ी पहनने के लिए, जो कि मैंने की नहीं थी, क्योंकि मुझे साड़ी पहनना नहीं आता। तो मैंने थोड़े सी ये साड़ियाँ निकाल दी थी, बिल्कुल हल्की हल्की सी, जिस पे मैं प्रैक्टिस कर सकूँ।
और हाँ मुझे बिल्कुल भी साड़ी पहनना नहीं आता है। और साड़ियाँ देखोगे तो मेरे पास इतनी सारी है, बहुत सारी। किसी दिन एक वीडियो बनाऊँगी प्रॉपर साड़ी वाला, कि अपनी जितनी भी साड़ियाँ हैं वो सभी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी बहुत जल्दी ही। तो फ़िलहाल कपड़ों वाला जो काम था वो तो मेरा ख़त्म हो चुका है। तो अभी मैं लेके बैठ गई हूँ बहुत सारी चूड़ियों को अरेंज करने के लिए। जैसे कि मैंने इससे पिछली वीडियो में आपने देखा हो कि मैंने कुछ ये बैंगल्स को रखने के लिए सेट मंगवाया है, ऑर्गेनाइज़र बॉक्स मंगवाया है। अभी आप लोग सोच रहे होंगे कि मैं ये जो चूड़ियाँ है वो पन्नी में रखती हूँ, तो मैं पन्नी में बिल्कुल नहीं रखती। तो मैंने अमेज़ोन से भी कुछ प्रोडक्ट मंगवाए थे ये बैंगल बॉक्स के, तो वो मुझे पसंद नहीं आए थे। जब मैं उस बॉक्स में रख रही थी तो तब मैंने सारी की सारी चूड़ियाँ निकाल के बैठ गई थी, मैं देख रही थी। और और जो वो उनके डब्बे थे फिर वो मेरी जो सफाई वाली है वो लेके चली गई थी, तो मैंने उसको दे दिए थे। तो फिर बाद में मैंने पन्नी में रखे थे क्योंकि मैं मुझे पता था कि मैं मंगवाने वाली हूँ कोई दूसरा बॉक्स इनको वापस देने के देकर, तो अभी तक तो मैंने वापस दिए नहीं हैं। तो ये जैसे कि पहले वाला बॉक्स है, आप देख रहे होगे साइड में, वो भी पिंक कलर का, ये भी पिंक कलर का मंगवाया है मैंने। तो उसकी तरह ये इतना मुझे पसंद नहीं आया। जो इसका ऊपर का खोलने वाला जो सिस्टम है, वो जो चैन लगी हुई है वो अच्छे से इसमें नहीं लगी हुई है, तो मुझे थोड़ी चूड़ियाँ रखते हुए सेट करते हुए थोड़ी सी दिक्कत आ रही है। और कुछ लोग सोच रहे होंगे कि इसके पास इतनी सारी चूड़ियाँ हैं, जैसे कि दुकान खोल के बैठी हूँ चूड़ियों की मैं। देखने में ऐसे ही लग रहा है पूरा बाज़ार लगा के बैठ गई हूँ। और ये शा, मेरी शादी से पहले की भी चूड़ियाँ हैं। और जब भी मैं एक साल तो ऐसा हुआ था कि जब भी मम्मी सूट देती थी, कपड़े देती थी मुझे, तो उनके साथ चूड़ियों सेट करके देती थी। तो अब तो मैं मना कर देती हूँ, नहीं लेती हूँ मैं चूड़ियाँ।
और इसी तरीके से मैं रखती हूँ संभाल के तो और मैं पहनती भी नहीं हूँ, इसलिए मेरी चूड़ियाँ ऐसे की ऐसे रखी रहती हैं। तो आ, मैं बात करूँ तो मेरी चूड़ियाँ इतनी पुरानी पुरानी हैं, इसमें मेरी बहन की शादी की भी चूड़ियाँ हैं। जब मेरी बहन की शादी हुई थी, जब मैंने अपने लिए वहाँ जब ख़रीदी थी तो वो चूड़ियाँ भी अभी तक मेरे पास रखी हुई है। तो आज मैं देख रही थी, मैं कहा हे राम इतनी पुरानी पुरानी है। और अभी मैं जो चूड़ियाँ सेट कर रही हूँ तो उनके बिल्कुल कलर वाइज मिला मिला के नहीं रख रही हूँ। अभी तो बस मैं ऐसे ही काम को निपटाने के लिए कि फैला हुआ है इसको इस तरीके से ही रख रही हूँ, पूरे सेट नहीं बना रही हूँ चूड़ियों के। उस काम को फिर कभी देखूँगी आराम से फुर्सत से बैठ के, लेकिन अभी तो लग रहा है कि जल्दी से सुनीता इस कमरे में ना आ जाए तो इसको जल्दी से सामान को समेट दूँ मैं। और अभी जितनी भी मैंने चूड़ियाँ इसमें रखी है वो सारी मेरी कंच की चूड़ियाँ हैं। और जो मेरी शादी में मैंने चूड़ा लिया था वो तो ये अलग रख, अलग दूसरे डब्बे में डाल दूँगी मैं। तो इसमें से बस मैं जो कांच की चूड़ियाँ वही छाट रही हूँ एक एक करके। तो फाइनली मेरा ये चूड़ी वाला भी काम थोड़ा सा ख़त्म हो गया है, पूरा तो नहीं, थोड़ा सा ख़त्म हो गया है। और मैंने ये, ये मतलब एक बॉक्स जो है मेरा वो सेट हो गया, तो बस मैं इसकी अब चैन बंद कर दूँगी। और ये देखिए दूसरे वाला, तो ये देखिए पूरा किस तरीके से खुल रहा है। तो इसमें चूड़ियाँ बहुत आसानी से रखी जाती हैंगी। ये पूरा इस तरीके से खुल गया है, पूरे चारों तरफ से चैन इसकी, मतलब तीन साइड से जो चैन है वो खुल चुकी है इसकी। और उसमें मुझे थोड़ी दिक्कत हो रही थी रखते हुए। और जो मेरे चूड़े की जो और एक्स्ट्रा चूड़ी बची हुई है तो मुझे लगा कि इसमें थोड़ी सी जगह है तो मैं इसी में रख देती हूँ सेट करके। तो इसमें तो मतलब स्पेस था थोड़ा थोड़ा हर उसमें। और जब मैं इसमें चूड़ियाँ रख रही हूँ तो ऐसा लग रहा है किसी के हाथ में मैं चूड़ियाँ ना पहना रही हूँ, ऐसी फीलिंग आ रही थी। तो अभी ये दो मेरे दोस्त चूड़ियों के बैंगल बॉक्स हैं वो दोनों सेट हो गई है, बड़ी खुशी मिल रही है ये काम होने के बाद। और अभी मैं दूसरी इनको देख रही हूँ, इनमें जो बॉक्स, ये वाले जो चूड़ियों के बैंगल्स के बॉक्स हैं ये मेरी शादी से बहुत पहले के ही हैं, इन्हों इन्हीं में रखती थी मैं अपनी चूड़ियाँ। और इन सब में अब रख रखे हैं मैंने कड़े, तो जितने भी ये दो बॉक्स हैं इनमें कड़े ही रख रखे हैं मैंने।
और मैं ना हमेशा लेती रहती हूँ और पहनती नहीं हूँ, मुझे इतना पहनने का शौक़ नहीं है और ख़रीदती ज़्यादा हूँ। अब तो फिर भी मैंने बहुत कम कर दिया है, ना के बराबर। पहले मैं इतना, इतनी चूड़ियाँ ख़रीदती थी, इतने कड़े ख़रीदती थी। अब तो मेरी मम्मी जब भी बोल, बोलती भी है तो मैं बिल्कुल साफ़ मना करती हूँ, मुझे नहीं चाहिए, क्योंकि मैं पहनती नहीं हूँ, इकट्ठा करती रहती हूँ, करती रहती हूँ। और बस अब मैं इनको अलमारियों में, अलमारी के अंदर सेट कर दूँगी बहुत अच्छे से। तो जो कि ये इसके ऊपर कुछ और भारी सामान नहीं रखूँगी, नहीं तो टूटने का भी डर रहेगा। और ये स्पेस भी बहुत कम लेते हैं, अगर आपको चाहिए तो मैं इसका लिंक भी दे दूँगी आप सभी को। तो फाइनली बस इस काम, ये भी काम मेरा ख़त्म हो गया है। बस ये डब्बे जो हल्का फुल्का है, ये तो खाली है, फिर भी मैंने रख दिया है। तो बेड अब कितना, ये फोल्डिंग बेड कितना अच्छा लग रहा है, खाली हो गया है। और मैंने सुबह मशीन भी लगा दी थी, ये दो कंबल है वो मैंने धो दिए, बीच वाला जो कंबल है वो मैंने धूप के लिए लगा रख दिया था बाहर, इसमें मतलब कि। और फाइनली अभी आ गई हूँ मैं किचन में, और जैसे कि आपने देखा कि पनीर, टमाटर, प्याज ये सब मैंने निकाल लिया है, तो आप समझ गए होंगे मैं क्या बनाने जा रही हूँ। तो मैं जा रही हूँ बनाने पनीर की भुर्जी। और मैं हमेशा एक तरीके से नहीं बनाती हूँ, हमेशा अलग-अलग तरीके से बनाती रहती हूँ। तो ये है कद्दूकस। तो कद्दूकस जो घिया को मोटे-मोटी तरफ से घिसते हैं ना, उस साइड से मैं पनीर को कद्दूकस कर रही हूँ। अगर आप चाहो तो ग्राइंड मत करना, उसको हाथ से भी कर लेना। और ये बहुत ऐसा लग रहा था कि अमूल का जो पनीर है वो बहुत फ्रेश था, जैसे कि घर का बना हुआ बिल्कुल वैसा लग रहा था। अगर मैं इसको हाथ से करती तो ठीक रहता है, मुझे बाद में अफसोस हो रहा था कि मैंने हाथ से कर लेती, क्यों इससे कर लिया। और ये जो पनीर है वो मैंने 200 ग्राम लिया है और इसको कद्दूकस कर लिया अब। और ये है लहसुन अदरक का पेस्ट और तीन टमाटर हैं छोटे-छोटे और दो हरी मिर्च ली है मैंने और इनको भी मोटा-मोटा काट लिया है। और ये दो छोटे-छोटे प्याज हैं, इनको भी मैंने बारीक-बारीक काट लिया है, मैंने इसको मिक्सी में नहीं किया है। तो फ्राई पैन में मैंने तेल डाल दिया है। तेल गर्म होने के बाद मैंने इसमें डाल दिया हींग और अभी मैं डाल रही हूँ इसमें जीरा। तो हल्का सा ये ब्राउन हो जाएगा, उसके बाद मैं डाल दूँगी प्याज। तो ब्राउन होने के बाद मैंने इसमें प्याज डाल दिया है और अच्छे से इसको कर दिया है मिक्स, थोड़ा सा चला दिया है चम्मच के साथ। और इसको बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना, हल्का सा ब्राउन करना हैगा। तो हल्का सा प्याज सॉफ्ट हो गया तो अभी मैं डाल रही हूँ इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट।
और उसको कर दूँगी अच्छे से मिक्स। और अभी मैं इसको बीच बीच में चलाती रहूँगी, ऐसे नहीं कि मैं छोड़ दूँगी इसको, नहीं तो लहसुन अदरक का जो पेस्ट अभी मैंने डाला है तो इसको थोड़ा सा मुझे लगता है कि चिपकने का डर रहता है लहसुन अदरक पेस्ट डालने के बाद। और अभी मैं डाल दूँगी इसमें हरी मिर्च, जो मैंने हरी मिर्च बारीक बारीक काट रखी है दो तो मैं वो डाल दूँगी। उसके बाद डालूँगी मैं टमाटर। तो अभी देखिए आगे। तो हरी मिर्च मैंने डाल दी है और अभी मैं डाल रही हूँ इसमें टमाटर। तो टमाटर को मैंने कद्दूकस नहीं किया है तो वो उसका जो स्वाद है कद्दूकस करने के बाद वो अच्छा नहीं आता है। और अभी मैं इसमें डाल दूँगी नमक और जब भी मैं टमाटर डालती हूँ, टमाटर डालने के बाद मैं इसमें नमक डाल देती हूँ, जो कि टमाटर जल्दी से थोड़े से गल जाए, नरम हो जाए। इस कारण से मैं टमाटर में अभी नमक डालती हूँ। और अभी मैं इसको ढक दूँगी थोड़ी देर के लिए। तो अभी मैंने ढक्कन हटा के देखा तो थोड़ा थोड़ा गल गया है, अच्छे से तो पेस्ट नहीं बना है और मुझे बहुत ज़्यादा बारीक भी नहीं करना है इसको। तो बस अभी मैं इसमें डाल दूँगी सूखे मसाले। तो मैंने थोड़ी सी इसमें हल्दी डाली है, धनिया पाउडर है और इसमें साथ में मैं डाला है पाव भाजी, ये लाल मिर्ची डाली है अभी, सूखी लाल मिर्ची थोड़ी सी कलर के लिए, इसमें बिल्कुल भी तीखा नहीं है। अभी मैं डाल रही हूँ ये पाव भाजी और पाव भाजी डालने से इसका जो टेस्ट है वो बहुत अच्छा आता है। तो ये थोड़ा सा नया ट्विस्ट है, तो ये इस तरीके से आप ज़रूर बना के देखना। तो अच्छे से अब मैं मसालों को भून लेती हूँ, इसको चला चला के बीच बीच में से। और जब हम मस तो जब हम पाव भाजी मसाला यूज़ करते हैं तो उसमें थोड़ा सा मक्खन भी यूज़ करना चाहिए, तो उसका जो फ्लेवर है वो दस गुना बढ़ जाता है तो मक्खन से। तो इसमें मैंने अभी डाला है अमूल मक्खन। अमूल मक्खन अच्छे से मेल्ट हो जाए उसके बाद बस मैं पनीर डाल दूँगी अभी। तो बस मैं अभी डाल रही हूँ पनीर। तो पनीर को थोड़ी देर तक मैं इसको भून लूँगी मसाले के साथ, अच्छे से इस पर कोटिंग हो जाए इस मसाले की। तो इसको चला चला के बिल्कुल हल्के हाथ से इसको चलाना है, नहीं तो बिल्कुल पिस जाएगा, बारीक सा हो जाएगा और वो देखने में अच्छा नहीं लगेगा। तो जो जैसे अभी गीला गीला सा लग रहा है वो थोड़ा सा मॉइस्चराइज़र इसका ख़त्म हो जाए और बस ये बन के तैयार है। तो बहुत जल्दी बन जाता है। और मैंने इसमें डाल दिया ऊपर से धनिया। अगर आपके पास कस्तूरी मेथी हो तो जब मैंने टमाटर डालते उसके बाद आप कस्तूरी मेथी डालना, उससे भी जो टेस्ट है वो बहुत अच्छा आता है। तो मेरे पास तो था नहीं, इसलिए मैंने वो डाला नहीं है। तो बस मैंने इसमें धनिया मिक्स कर दिया है। अभी मैं ढक दूँगी, बस मेरी बन चुकी है और गैस कर दूँगी बंद। तो कैसी लगी ज़रूर बताना।
तो एक सब्ज़ी तो बन गई है, अभी मैं बना रही हूँ दाल। तो दाल मैंने मूंग मसूर की दाल बना रही हूँ मैं, और इसमें मैंने हल्दी और नमक डाल दिया है। बस अभी कुकर का ढक्कन लगा रही हूँ और इसमें बस दो सीटी लगवाऊँगी और ज़्यादा नहीं। वैसे तो एक में ही पक जाती है, लेकिन आज मैंने इसको भिगो के नहीं रखा था, इसलिए मैं इसमें दो लगवा रही हूँ सीटी। और इतने उसमें कुकर में सीटी आएगी, उसकी गैस निकलेगी, इसके साइड में कर लेती हूँ मैं तैयारी अपनी छोक की। तो कढ़ाई में तेल मैंने डाल दिया, तेल गर्म होने के बाद मैंने इसमें जीरा और हींग डाल दिया है। जैसे ही जीरा हींग तड़केगा तो उसमें मैं प्याज डाल दूँगी और मैंने साथ में इसमें दो लाल मिर्ची और तेज़ पत्ता भी डाल दिया है। तो वो अच्छे से पक गया, गल गया है, फिर तड़क गया है तो उसके बाद मैंने प्याज डाल दिए हैं। और जो मैं स्टील की कढ़ाई में बना रही तो मैं, मुझे बीच बीच में चलाते रहना पड़ेगा। बस ये इतना ही मुझे करना है, इसका ज़्यादा कलर, इसको इससे ज़्यादा नहीं भूनना है मुझे प्याज को। तो बस अभी मैं इसमें डाल देती हूँ टमाटर। तो अभी मैं टमाटर का जो मैंने मिक्स इसमें मिनी मिक्सर में कर रखा था, चॉपर में, मिनी चॉपर में, तो बस वही मैं इसमें डाल रही हूँ। और इसको बस अच्छे से मसाले को भून लूँगी अब। और मसाला अच्छे से भून जाए ना तो फिर सब्जी हो, दाल हो, उसका जो टेस्ट है वो काफ़ी अच्छा लगता है। और जो हमारी मेहनत है वो हमारी जो मसाला भूनने में जो लगती है वही लगती है, जो टाइम लगता है, मेहनत तो क्या, जो टाइम लगता है वो इसी में लगता है। तो टमाटर के बाद इसमें मैंने डाल दिया था नमक और अभी मैंने इसमें ढक्कन लगा दिया है। ढक्कन लगाने से ये होता है कि आपका जल्दी वो जो टमाटर है वो जल्दी नरम हो जाते हैं, जल्दी गल जाते हैं और भाप भाप में अंदर पक जाते हैं। तो बस ये मेरे पक चुके हैं टमाटर का पेस्ट। और आज पता नहीं क्या से क्या मैं बोले जा रही हूँ टमाटर का पेस्ट। तो मसाला अच्छे से भुन चुका है, तो अभी बस मैं इसमें सूखे मसाले हैं वो ऐड कर दूँगी। और सूखे मसाले में जो मैं अभी डाल रही हूँ वो है धनिया पाउडर, और मैंने अभी डाला है थोड़ा सा बस गरम मसाला। तो ज़्यादा तो इसमें मैं नहीं डालूँगी क्योंकि हल्दी और जो नमक है वो मैं पहले भी डाल चुकी हूँ दाल में उबालते वक्त। मुझे ऐसा लग रहा है ना जैसे कि मैं कुछ भूल गई हूँ अभी, और जैसे कि कलर इसका देख के आ, मतलब कुछ ना कुछ ऐसे कभी भी लगता है ना कि कुछ भूल गए हैं, और ना भी भूले तो भी कभी भी ऐसा लगता है। तो अभी जैसे कि मैं इसमें लाल मिर्ची डालना भूल गई थी, तो ये कलर के लिए होती है, ज़्यादा तीखी नहीं है ये। तो मैंने अभी लाल मिर्ची डाल दी है और अच्छे से जब ये तेल छोड़ देगा मसाला तो उसके बाद मैं डाल दूँगी दाल। तो इसको अच्छे से भी पका लेती हूँ, अच्छे से पका नहीं है। तो अभी मेरा जो मसाला है वो तैयार हो गया है, तो उसमें मैंने डाल दी है दाल और देखने में कितनी खूबसूरत लग रही है।
बस देख के ही मुँह में पानी आ रहा है। तो अभी मैंने दाल को मैंने कढ़ाई में डाल दिया है और अच्छे से अभी मिक्स कर दूँगी मसाले के साथ। थोड़ी देर पकाऊँगी अभी इसको। वैसे दाल पकी हुई है तो ज़्यादा टाइम तो लगेगा नहीं। और अभी मुझे थोड़ी सी गाढ़ी गाढ़ी लग रही है तो मैं इसमें थोड़ा सा पानी भी इसमें ऐड कर दूँगी, क्योंकि जब रखी रखी दाल तो भी गाढ़ी हो जाती है। तो अभी मैं बस थोड़ा सा इसमें पानी डाल दिया है, अच्छे से इसको मिक्स कर दूँगी और बस दो तीन मिनट इसको अच्छे से और पकाऊँगी। और अभी इसमें मैंने डाल दिया है धनिया। तो बस एक उबाल आएगा तो उसके बाद मैं बस गैस बंद कर दूँगी। दाल पक के तैयार है। और सच में दाल काफ़ी टेस्टी बनी थी और पनीर की भुजी भी। तो अभी मेरी जो दाल है वो बन के तैयार हो चुकी है। और ऊपर इसमें थोड़ा सा मैंने घी भी ऐड कर दिया है। तो घी जैसे इसमें बिल्कुल जमा हुआ था तो जो मैंने चम्मच है वो मैंने उसी में थोड़ा कढ़ाई में ही कर लिया है। और दाल में जब हम इस तरीके से ऊपर से घी डालते हैं तो उसका स्वाद बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। मतलब बोलते हैं ना, ज़ीरो से बिल्कुल सौ नंबर पे पहुंच जाता है, टेन परसेंट पे। तो अभी बस दाल में उबाल आ गया है तो अभी बस मैं इसको कर दूंगी बंद गैस को। तो दाल भी बन के हो गई तैयार। तो अभी मैंने लगा ली है प्लेट अपनी और मेरे हस्बैंड की। तो दाल, पनीर की भुजी और रोटी, रोटी भी मेरी बना ली थी मैंने। तो आप भी खा लीजिए, कैसी लग रही है ज़रूर बताना। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर देना। अगर मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर देना, क्योंकि दूसरी वीडियो अगर मैं डालती हूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। तो मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।